हलो दोस्तो मेरा नाम है तौसिप एहमद और आप हमारा चैनल में देख रहे हैं तर्की बर्ड और तर्की बर्ड का अंडा कैसा होता है या तर्की तर्की का अंडा कैसा होता है ये जानकारी हम आपको देंगे और वीडियो पूरा देखें वैसे ही आप वीडियो से हड जाओ और जानकारी कि जो लोग हमारा वीडियो देख रहा हैं वो लोग सब्सक्राइब नहीं किये हुए हैं मगर वीडियो कंटीनु देखते हैं तो वो लोगों से गुजारी से की कोशिस करें कि आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबात दीजिए तो आप वो वीडियो का काने नोटिबिकेशन भी आपके पास आने लगेगा आप कभी का वीडियो देख पाते हैं और कभी वीडियो नहीं देख पाते हैं इसलिए हूँ आप लोग सब्सक्राइब जरूर करके रखें वीडियो सुरू करता हूं यह जो तर्की बेर्ड यह नाच रहा हैं वो मेल है और फीमेल जो बीच में हैं वो फीमेल है और इसके अलावा हमारे पास और भी फीमेल हैं मगार जो नाच रहे हैं वो मेल हैं और इसमें आपको बता दू कि ये मेल फीमेल होते हैं और उसमें जब मेचूर होते हैं या अडल्ट हो जाते हैं तो फिर अंडा देना भी शुरू कर देते हैं अंडा भी दिखाता हूं में उसका अंडा कैसा होता है और अंडा नॉर्मल मुर्गियों के अंडे से थोड़ा सा बड़ा साइज होता है और उसकी पहचान यह है कि उसमें कुछ डॉट बना हुआ होता है यानि कि ब्राउन कलर के डॉट डॉट बने होते हैं जादा बड़ा साइज का अंडा नहीं है यह मगर इससे भी बड़े बड़े अंडे होते हैं इसके हमारे पास हुआ है और इसको हम मुर्गी की नीचे या मसीन में इसे बच्चे निकालेंगे और इसको अभी यहीं रख दे रहा हूं क्योंकि और भी मुर्ग्या वहां आके अंडा देगी इसलिए इसमें रख यहां पर अच्छे से रख दिया हूं थोड़ा सा भूंसा भी डाल दिया हूं रहे और दूसरा बडिर Дूसरे टक्राइन अर्य मुर्गी वहां आयाकि पर दें तर्कियां जहारी ओं में या किसी गोशला बना के अंडे देने बिश्वास रखती है, याने कि वो मोर की तरह इदर उदर छुपके अंड़ा देने में रहती है, और ये मोर की ही तरह की ब्रीड है, इसलिए इस टाइम में से अंडे भी देती है, और छुपके रहती है और बच्चे भी निकालती हैं जैसे कि ये हमारे पास में जो कुछ फीमेल हैं कुछ मेल हैं तो ये नाच रहा है और इनी के अंडे बच्चे हम करा रहा हैं अभी तो वीडियो कैसा लगा अच्छा लगे हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल सब्क्राइब नहीं करें तो चैनल करें तरो सेथ्क्राइब करके रहें दन्युक्त